हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई video में। आज की इस video में हम जानेंगे कि कंसीव करने के लिए बच्चेदानी का मुंह कब खुलता है और ओव्यूलेशन पीरियड क्या होता है। प्रेगनेंसी के लिए महिलाओं को ये जानना बहुत ही जरूरी है कि उनकी बच्चेदानी का मुंह कब खुला होता है और रिलेशन बनाने के लिए कौन सा समय सबसे बेस्ट होता है। प्रेगनेंसी भगवान का हमारे लिए एक वरदान होता है, जिस वरदान के फल को पाने के लिए हमें कितनी ही परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। महिलाओं को सब ठीक होने के बाद भी कितने सालों तक ट्राई करने पर भी बच्चा नहीं होता, जिसका एक कारण आपके बच्चेदानी का मुंह उस समय ना खुल पाना भी हो सकता है। क्योंकि अगर आप चाहती हैं कि आप 100% प्रेग्नेंट हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप रिलेशन बनाएं तो उस समय आपके बच्चेदानी का मुंह खुला हो। और ये जानने का एक आसान सा तरीका है जो मैं आज आपको इस video में बताऊंगी, जिससे आप अगले महीने ही कंसीव कर पाएंगी। तो आप हमारी इस video को पूरा जरूर देखिए। तो दोस्तों, आइए अब हम जान लेते हैं कि बच्चेदानी का मुंह कब खुलता है और कितने दिनों तक खुला रहता है। आमतौर पर हर महिला की पीरियड साइकिल अलग अलग होती है। वैसे 21 से 35 दिन की पीरियड साइकिल नॉर्मल मानी जाती है, इसलिए हर महिला का पीरियड टाइम अलग होता है, जिससे कि उनके बच्चेदानी के मुंह खुलने का समय भी अलग होता है। आमतौर पर जब पीरियड आता है तब बच्चेदानी का मुंह खुलता है और पीरियड खत्म होने के 7 से लेकर 8 दिनों तक बच्चेदानी का मुंह खुला रहता है। यानी कि जब पीरियड साइकिल खत्म हो जाती है तब यदि आप रिलेशन बनाते हैं तो आपको प्रेग्नेंट होने के चांसेस होते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी हमेशा ओव्यूलेशन पर डिपेंड करती है, क्योंकि ओव्यूलेशन से ही प्रेगनेंसी पक्की होती है और ओव्यूलेशन का पीरियड ही महत्वपूर्ण होता है। इसलिए आपको अपनी पीरियड साइकिल से पहले अपना ओव्यूलेशन पीरियड जानना चाहिए, ताकि आपको ये पता रहे कि आप महीने के किस समय रिलेशन बनाएंगी, जिससे आप पक्का प्रेग्नेंट हो पाएंगी। अब हम ये जानते हैं कि ओव्यूलेशन पीरियड और ओव्यूलेशन की प्रोसेस क्या होती है। जब महिलाओं का ओव्यूलेशन पीरियड चल रहा होता है, जो कि 28 दिन की नॉर्मल मंथली साइकिल में से 12 से 16 दिन के बीच के समय शुरू होता है। ये 3 से 4 दिन सबसे ज़्यादा फर्टिलाइज्ड डेज माने जाते हैं। उस समय अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो कंसीव करने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। जब महिलाएं ओव्यूलेट कर रही होती हैं तो उस समय ओवरीज में से एक अंडा बड़ा होकर बाहर निकलता है। ओवरी से निकलने वाला अंडा फैलोपियन ट्यूब में 24 से 36 घंटे तक रह सकता है, जबकि पुरुष के स्पर्म यूट्रस में 4 से 5 दिन तक जिंदा रह सकते हैं। फिर जब स्पर्म फैलोपियन ट्यूब में प्रवेश करता है तो उन दोनों का वहां मिलन होता है। इस प्रक्रिया को हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं। ये 4 से 5 दिन तक भी चल सकती है, जिससे भ्रूण बनता है और वो भ्रूण फैलोपियन ट्यूब से बच्चेदानी में एंडोमेट्रियम में आकर के जुड़ जाता है। इसके बाद वो यूट्रस में खुद को इम्प्लांट करता है और आप कंसीव कर लेती हैं।
अब हम आपको बताते हैं कि पीरियड के कितने दिनों बाद तक बच्चेदानी का मुंह खुला रहता है। अगर आप पीरियड आने के 12 से 18 दिन के बीच में रिलेशन बनाते हैं तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं, क्योंकि उसी समय महिलाओं की बच्चेदानी में एग विकसित होता है, जिससे अगर आप उस समय रिलेशन बनाते हैं तो आपका प्रेग्नेंट होने के चांसेस 100% होते हैं। अब मुझे उम्मीद है कि आपको ये पता चल गया होगा कि आपकी बच्चेदानी का मुंह कब खुलता है और आपको कंसीव किस समय करना चाहिए। तो मैं आशा करती हूँ कि आप इन तरीकों को जानकर जल्दी से जल्दी कंसीव कर सकेंगी। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब आपसे मुलाकात होगी अगले video में। तब तक के लिए खुश रहें, खुलकर जिएं, घर में रहकर स्वस्थ रहें। घर से बाहर जरूरी काम होने पर ही जाएं, कोरोना से बचें, अपने परिवार का और अपना ध्यान रखें।